सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब, I hope आप लोग कफ़सादा बढ़िया होंगे और आज की स्वीडियो के इंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप एक Arts and Commerce student है, अगर आप Delhi City को target कर रहे हो या फिर आप Delhi City के इंदर फिलहाल पढ़ाई कर रहे हो कि अगर आप preparation भी अपनी करना चाहते हैं, CUT के लिए चाहिए आपको BA करनी है, BSC करनी है आपको BCOM करनी है, BBVM करना है Delhi City से या आप CUT की तयारी, BHU के लिए करना चाहते हो, JNU के लिए, तो हम लोग complete preparation भी आपकी करवाते हैं हम लोग आपको major domains provide करते हैं, general test आपको provide करते हैं, language में English provide करते हैं और पूरी तयारी आप कर सकते हो, video lectures आपको मिलते हैं, topic wise test आपको मिलते हैं, mock test आपको मिल जाते हैं, aptitude की e-books हम लोग आपको provide करते हैं, इसके अलावा हम लोग आपको फिर वहाँ पर mentorship भी देते हैं, आपके academic doubts होगे, non-academy doubts होगे, सारे आपके soul होते हैं, तो अगर आप तयारी करना चाहते हो, तो हम लोग आपकी complete preparation भी करवाते हैं, WhatsApp आपको civic hello send करना है, और आज से अपनी जो तयारी है, वो आप शुरू कर सकते हैं, CUT के लिए, और top college में, जो भी आपके dream college है, उसके अंदर आप जा सकते हैं, अपनी मेहनत करके, right? So, चलिए बात करते हैं, आज के हमारे topic पर किस तरह की jobs आपको मिलती है, सबसे पहली चीज़, जो Delhion City को लेकर के, placements को लेकर के misconception हो, मैं बर दूर करना चाहता हूँ, कि Delhion City के अंदर जो campus placements आती है, वो mostly कुछ courses के लिए ही आती है, सभी courses के students placement Delhion City से नहीं ले सकते हैं, वो क लिए आपको placement मिल सकती है, या फिर arts and commerce के students होते हैं, वो BBA, BMS के अंदर भी जाते हैं, तो अगर आप Delhion City से BBA, BMS जैसे management के courses कर रहे हो, तो वहाँ पर भी आपको placement मिलने के chances हो जाते हैं, या फिर जो students BA in English honors कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर language के हिसाब से भी आपको काफी करते हैं, BSC मैस करते हैं, बेशना वो arts and commerce के students के लिए जिन courses के लिए मिलती है, अब मान लिए अगर आप हिस्ट्यों के student है, अब जोगफियों के student हो, या फिर मान लिए आप कोई दूसरा संस्टित होना सभएरा कर रहे हो, तो इन जैसे courses के लिए जो ये courses होते हैं, इनके ल जो आकर के बोले कि मुझे historians के students चाहिए, तो इस तरह की companies नहीं आती है, कोई भी corporate नहीं आता है, वो specifically courses को mention करते हैं, जो courses मैंने आपको just बताये थे, या फिर कुछ companies होते हैं, जो लिए जो लिए students, तो वहाँ पर कोई भी student apply कर सकता है, बट अगेन, जो jobs मिलती है, वो majorly उन आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, अगर आप इन courses से हैं, तो आप campus placement ले सकते हैं, लोगि उन campus placement जो है, वो उन courses के लिए होंगी, right, अब बात करते हैं कि किस तरह के companies आती है, किस तरह के sectors के अंदर आप जा सकते हैं, किस तरह के job profiles आपको मिलती है, और क्या package होता है, तो देख इसे जो banks हो गए, private banks हो गए, वो सारी companies आ जाती है, इसके अलावा automobile से भी आती है, इसके अलावा IT sector से भी आती है, IBM हो गया, और और भी कुछ companies हो गई, IT sector से काफे साथ आती है, right, तो इस तरह की जो बहुत सारी companies हो आती है, और कभी-कभी, बहुत ही rarely, मतलब 100 मेर्स से एक company, इसे rare companies होती है, जो media की तरफ से भी आती है, जैसे की new channels वेरा हो गए, वो बहुत ही rare है, लेकिन, लेकिन जातर companies इस तरह की आती है, अब आपको बतातल चुगा है, किस तरह की companies आती है, अब हम बात करते हैं, किस तरह के sectors के अंदर स्कूरिण जाते है, तो गर मैं sectors की बात कर हो, इसके अलावा hospitality industries है, लेकिन वो बहुत ही कम आती है, लेकिन आती है, एक दो एक दो आ जाती है, तो इस तरह की companies है, consultancy के अंदर आप जा सकते हो, तो ये कुछ companies है, इस तरह के sectors अलग अलग आते हैं, इन sectors के अंदर students जाते हैं, अब बात करते हैं, कि जो profiles आपको किस तरह है के मिल सकते हैं, तो देखो, अगर आप पढ़ाई का रहें, तो वहाँ पर data entry में भी आपको एक opportunity मिल सकती है, data entry के जो paying jobs होती है, इतने साथ highest paying नहीं होती है, एक average package आपको data entry के अंदर मिलता है, इसके लावा फिर देखिए, बहुत सारी management की field के अंदर है, जैसे कि आप business analyst हो, आप market analyst हो, आप strategy analyst हो, तो यह जो job profile से काफी जाधा highly paying आपके लिए हो सकती है, business development manager भी होता है, तो अगर इस तरह की job आपको मिल रहे है, तो यहाँ पर आपको काफी highest paying job मिलने के chances है, अगर आप एक अच्छे कोले से पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे कि शही सुक्देश से आ पढ़ा ही कर रहे हो, हिंदू कोले से पढ़ा ही कर रहे हो, विरांडा में हो, LSR में हो, हंसराज के अंतर हो, यह जितनी भी top college है, अगर आप इनके अंतर पढ़ा ही कर रहे हो, तो यहाँ पर आपको 20 LPA तक के packages के जाने के भी chances होते है, जैसे हंसराज कोलेज वहाँ पर 15 LPA तक भी जा सकता है, highest package, but again highest package सभी students को नहीं मिलता है, उसे कुछ students को ही मिलता है, but हम मिल सकता है, right, तो इस तरह की जो profiles आपको मिल सकती है, इसके लावा देखिए, आज के डाइम पर data science का एक बहुत बड़ा important role आजकल आ चुका है हर company के अंदर, कि भी माल लिशी है, अगर आ economics owners कर रहे होते हैं, become owners कर रहे होते हैं, BBA कर रहे होते हैं, वो data science की तरफ भी जाते हैं, और काफी highly paying jobs होते हैं, data science के अंदर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, right, data science के लावा गर हम बात करूँ, तो फिर देखो, बहुत साथ students retail के अंदर भी जाते हैं, जो supply chain management के अं inventory किस तरह से manage करनी है, कितना हमारे पास stocks होना चाहिए, कितना हमें, जो हमारा stock है, उसको release करना है, तो जो supply chain stock या फिर आपको बहुत सकते हैं, inventory management जो होते हैं, उसके अंदर भी काफी जाता students है, वो वहाँ पर जाते हैं, और ये भी काफी जाता highly paying job आपके लिए हो सकती है, retail के अंदर अकसर आपको देखने को मिलती है, तो इसके अंदर भी student जो है, वो काफी जाता जाते हैं, और इसके अलावा consultancy हो गया, consultancy के अंदर बहुत जाता बच्चे जाते हैं, मतलब companies ही बहुत जाता आती है, इसके अलावा मालने जी आप जैसे BBN, FIA कर रहे हो, finance के के अंदर नहीं भी कर रहे हो, विको मोरा सखर आप कर रहे हो, तब भी वहाँ पर काफी सारे banks आते हैं, जो financial sector के अंदर आपको ले करके जाते हैं, आप banks के अंदर जा सकते हो, banks के अलावा फिर आपके पास options होते हैं, मालने जी किसी company के financial department के अंदर आप काम कर रहे हो, जहा अपना भी financial management होता है, उस team के अंदर भी आप जासते हो, financial management के अंदर भाई, आपको काफी ज़दा highly paying jobs मिल जाती है, अब बात होती है, सारी किसारी कि आप top college से पढ़ाई कर रहे हो, मालने जी कि आप top college के अंदर हो, फिर भी आपको average packages भी देखने को मिल जाते हैं, आपको 5 L खासी है, थोड़ी सी, बड़ाई होब आपको एक idea लग गया होगा है न, और हाँ एक सीज़ और आपको बहुत ज़्यादा interesting चीज़ बताता हूं, जो कि बिल्कुल fact है, अब मालने जी कोई company है जो company, same job profile के लिए एक top college के अंदर जाती है, मालने जी same company है, same job profile है, वो जा रह लिए काफी कम हो जाएगा, same company है, same job profile है, लेकिन अगर आप एक अच्छे college के अंदर पढ़ाई करें, तो package आपको ज्यादा मिल रहा है, और अगर आप किसी ऐसे college में पढ़ाई करें, जो bill average college है, तो same profile पर आपको काफी कम package देखने को मिलता है, same company का ही, तो अकसर आपको ऐस आपको ऐसा है, तो इसलिए हमेशा target करना चाहिए, तो आपको एक idea लगा है, गए माल लिए आप एक arts के e-commerce के student है, कुणकों से courses के अंदर आपको placement जादा देखने को मिलती है, किस तरह की companies आते है, किस तरह के sectors के अंदर आप जा सकते हो, किस तरह की jobs आपको मिल सकते है, कित उसके अंदर आपको वीडियो एक्सेस मिलेंगे, टोपिवाइस टैस है, मोग टैस है, इबुक्स आपको मिल जाएंगी, इसके लावड आउट्सोरिंग पोर्टल आपको मिलेगा, तो पॉफेक्ट जो प्रिपरेशन है वो आपकी होगी, तो आप वर्साय परे खेलो सेंग कर दीजीगा, बाकी मिलते हैं नेक्स टूडियो के इंदर, तब तक के लिए, बाई बाई एंड टाटा